नॉर्मली हम घर में cake इसीलिए नहीं बनाते क्योंकि हमें बहुत झंझट लगता है कि cake बनाने में बहुत सारा समय लगता है, बहुत सारी चीज़ें लगती हैं। लेकिन आज के इस cake को हम डायरेक्ट पैन में बनाएंगे, मात्र पंद्रह मिनट में ये बन के तैयार हो जाएगा। बहुत ज़्यादा हम इसमें चीज़ों का भी इस्तेमाल नहीं करेंगे और बाज़ार से अच्छा, बहुत अच्छा सॉफ्ट स्पंजी cake आप घर में बना के तैयार कर पाएंगे। तो इस चॉकलेट केक की रेसिपी को चलते हैं बनाने के लिए।
cake को बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कोई बड़ा बर्तन ले लेंगे और उसके ऊपर रखेंगे एक छन्नी। आटा चालने वाले इसकी जगह अगर चलनी हो तो उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। एक कप यहाँ पे मैंने मैदा लिया है और उसी कप से नाप के मैंने एक चौथाई कप कोकोआ पाउडर लिया है। ये बहुत ही आसानी से मार्केट में मिल जाता है और अगर चम्मच से डाल रहे हैं तो जो खाने वाला चम्मच होता है ना, उससे चार चम्मच यहाँ पे कोकोआ पाउडर आपको डालना है। एक चम्मच यहाँ पे मैंने बेकिंग पाउडर लिया है और आधा चम्मच बेकिंग सोडा। बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा दो अलग-अलग चीज़ है। थोड़ा सा हम इसमें नमक डालेंगे, टेस्ट को बैलेंस करता है, तो बस दो चुटकी के करीब यहाँ पे आप नमक डालिएगा। तीन चौथाई कप यहाँ पे आपको पिसी हुई चीनी लेना है, एक कप से थोड़ा सा कम।
cake को बनाते समय बस आपको कुछ बातों का ध्यान देना है कि जब आप cake को बनाएं तो कोई भी एक बर्तन सेट कर लें, उसी से सभी चीज़ों को नाप के डालें।
मेज़रमेंट का सही अनुपात से जब आप cake बनाएंगे तो परफेक्ट आपका cake बन के तैयार होगा। तो यहाँ पे हमें सभी चीज़ों को छान लेना है। छान के लेते हैं तो cake में कुछ भी गिलठियाँ वगैरह नहीं होती हैं, cake हमारा बहुत अच्छा सॉफ्ट बन के तैयार होता है। और देखिए छानने के बाद थोड़ा सा ये दरदरा सा रह गया है तो इसे हम हटा देंगे। यही रीज़न होता है कि सभी चीज़ों को हम छान के लेते हैं। ध्यान रखिएगा कि सरसों तेल का इस्तेमाल नहीं करना है। यहाँ पे आप रिफाइंड डाल सकते हैं, बटर डाल सकते हैं या फिर घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बटर और अगर घी का भी इस्तेमाल कर रहे हैं तो मेल्ट करके ही यूज़ करना है। आज के cake को हम बिना अंडे के बना रहे हैं तो आधा कप यहाँ पे मैंने दही लिया है। बस दही ध्यान रखिएगा कि खट्टी नहीं होनी चाहिए, नॉर्मल दही का इस्तेमाल कीजिएगा। तो अगर आप वेजिटेरियन हैं, बाहर का cake खाना पसंद नहीं करते हैं तो बहुत आसानी से घर में आप cake बना के तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको एक डेढ़ मिनट लगातार चलाते हुए मिक्स कर लेना है। जब दोनों चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाती हैं ना तो ये अच्छा क्रीम की तरह बन जाता है। तो यहाँ पे दही की सारी गिलटियाँ ख़त्म हो गई हैं तो इसे हम एक तरफ रख देंगे और जिस बर्तन में हमें cake को पकाना है उसमें हम थोड़ा सा तेल या घी लगा लेंगे। अब हम इसके ऊपर एक बटर पेपर रखेंगे और थोड़ा सा इसके ऊपर दोबारा से तेल लगा देंगे। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। पैन में थोड़ा सा तेल लगाने के बाद आप क्या करें, एक चम्मच मैदा डाल के चारों तरफ उसे लगा लें और एक्स्ट्रा मैदा हटा दें। तो जब cake को हम निकालते हैं ना तो cake टूटता नहीं है, चिपकता नहीं है, बहुत आसानी से बाहर निकल जाता है।
अब हम क्या करेंगे कि दही वाला जो घोल हमने तैयार किया था उसे हम डाल देंगे। अब फ्लेवर के लिए यहाँ पे हम थोड़ा सा chocolate एसेंस डाल देंगे। अगर नहीं है तो इसके बगैर भी आप इस cake को बना सकते हैं। आधा कप यहाँ पे हम नॉर्मल दूध डालेंगे। ध्यान रखिएगा कि दूध बिल्कुल भी गर्म नहीं होना चाहिए। दूध को उबाल के पहले ठंडा कर लें, उसके बाद दूध डालें। इसे मिक्स करते समय आपको ध्यान रखना है कि इसे एक ही डायरेक्शन में चलाते हुए मिक्स करना है और इसे हल्के हाथ से चलाना है। फटाफट से चलाएंगे तो इसके अंदर का जो एयर है वो ख़त्म हो जाएगा, जिसकी वजह से cake हमारा सॉफ्ट नहीं होगा। घोल अभी काफ़ी गाढ़ा है तो एक चौथाई कप दूध मैं यहाँ पे और डाल रही हूँ। टोटल यहाँ पे मैंने तीन चौथाई कप दूध का इस्तेमाल किया है। अगर आपको घोल ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है तो एक दो चम्मच दूध आप और ऐड कर लीजिएगा। और यहाँ पे घोल की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं कि ये ना बहुत ज़्यादा पतला है और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा। तो अब हम इसे फटाफट से पैन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। cake वाले बर्तन को एक दो बार हम टैप कर लेंगे, थोड़े बहुत इसके अंदर जो बबल्स दिख रहे हैं ना वो ख़त्म हो जाएंगे। अब आप इसे अच्छे से कवर कर दें। अगर ढक्कन में कोई छेद वगैरह है तो आप क्या करें कि एक मेरी तरह कागज़ से पैक कर दें या फिर थोड़ा सा आटा वहाँ पे चिपका दें ताकि स्टीम बाहर ना निकले। पकाते समय cake को गैस का आंच बिल्कुल धीमा होना चाहिए। तेज़ आंच पे पकाएंगे तो ये नीचे से जलने लगेगा। cake को पकते हुए यहाँ पे बस बारह ही मिनट हुए हैं तो चेक कर लेते हैं। cake लास्ट में पकता है बीच में, तो टूथपिक या फिर चाकू की सहायता से बीच में इसे चेक करें। अगर चाकू टूथपिक बिल्कुल साफ निकल रहा है मतलब ये अंदर तक अच्छे से पक गया है। तो गैस पे से उसे उतार के रख देंगे एक तरफ ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। अब आपको यहाँ पे चाहिए होगा डार्क कंपाउंड। ये बहुत आसानी से मार्केट में मिल जाता है cake की दुकान पे, चाहे तो आप इसे ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं। और एक पैकेट में चार मोल्ड होते हैं, तो यहाँ पे मैंने एक मोल्ड को कट कर लिया है। अब हमें इसे बारीक बारीक काट लेना है। तो काटने से पहले आप क्या करें कि इसे फ्रिज में से निकाल के एक घंटा पहले रख देंगे ना तो ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाता है, तो फटाफट से कट जाता है। फ्रिज में रखने पे ये थोड़ा सा टाइट रहता है ना तो जल्दी कट नहीं पाता है। तो इसे काटने के बाद मैंने एक बड़े बर्तन में निकाल लिया है। अब हम क्या करेंगे कि इसके ऊपर गर्मा-गर्म दूध डालेंगे। तो आधा कप यहाँ पे मैंने दूध डाल दिया है और दूध डालने के बाद जब हम इसे मिक्स करेंगे तो chocolate जो है वो बहुत ही आसानी से मेल्ट हो जाता है गर्म दूध में, लेकिन दूध एकदम गर्म होना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये थोड़ा सा गाढ़ा है, बहुत ज़्यादा अगर हम इसे पतला कर देंगे तो जब cake के ऊपर डालेंगे ना तो cake के ऊपर ये कोट नहीं होगा, बह जाएगा। तो थोड़ा सा इसे गाढ़ा ही रखना है। थोड़ी देर के लिए इसे फ्रिज में रख देंगे। cake को मैंने पंखे की हवा में रख दिया था, ये अच्छे से ठंडा हो गया है। तो किनारे से पहले हम थोड़ा सा इसे ढीला कर लेंगे चाकू की सहायता से ताकि ये आसानी से निकल जाए।
अब पैन के ऊपर एक प्लेट रखेंगे, उसे उल्टा कर देंगे और उसके बाद क्या करेंगे कि पैन के ऊपर दो चार बार टैप करेंगे तो ये बहुत आसानी से निकल जाएगा। ये देखिए, इसके ऊपर जो हमने बटर पेपर लगाया था वो निकाल देंगे। तो देखिए cake हमारा कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है, बिल्कुल भी टूटा नहीं है और सच में ये बहुत सॉफ्ट और स्पंजी cake बन के तैयार हुआ है। अब आप यहाँ पे टूथपिक ले लें या फिर फोक ले लें और फोक की सहायता से इसके अंदर पिक करें। अब आप ये सोच रहे होंगे कि इसके अंदर हम टूथपिक से पिक क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इसके अंदर अभी हम शुगर सिरप डालेंगे तो जब हम इसके अंदर पिक करेंगे तभी इसके अंदर वो शुगर सिरप जाएगा और जो हमारा cake है और ज़्यादा सॉफ्ट और स्पंजी हो जाएगा। अब आप एक कटोरी में दो से तीन चम्मच पिसी हुई चीनी ले लें, थोड़ा सा पानी डाल के उसे अच्छे से जब मिक्स कर लेंगे तो यहाँ पे शुगर सिरप हमारा बनके तैयार हो जाएगा। पिसी हुई चीनी है तो ये फटाफट से घुल जाएगी। अब इसके ऊपर हमें चारों तरफ अच्छे से डालना है ताकि cake के अंदर तक जाए और जब डालेंगे तो cake खुद ही ये पानी अंदर तक सोख लेता है क्योंकि cake ऑलरेडी बहुत फ्लफी होता है। ये देखिए, अब हम इसके ऊपर तैयार किया हुआ chocolate डाल देंगे। और ये जो cake है मेरे बच्चों का फेवरेट cake है, मैं अक्सर इस बनाती हूँ इसी सिंपल से तरीके से, कम समय में बनके तैयार भी हो जाता है और हम सभी इसका आनंद उठाते हैं। चम्मच से चारों तरफ हम इसे बराबर में फैला देंगे ताकि किनारों पे भी chocolate सिरप अच्छे से चला जाए। अब चाहें तो इसे फ्रिज में रख दें थोड़ी देर के लिए, उसके बाद काट के ऐसे ही सर्व कर सकते हैं। लेकिन मैंने इसकी थोड़ी सी गार्निशिंग किया है तो बहुत आसान तरीके से इसे मैंने आज सजाया है। क्या किया था मैंने, कद्दूकस करने वाला लिया था, chocolate का एक मोल्ड लिया और कद्दूकस कर दिया chocolate को। और ये लीजिए हमारा बहुत ही टेस्टी चॉकलेट केक बनके तैयार है, वो भी पैन में मात्र पंद्रह मिनट में। अब इसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दें, उसके बाद काटें। लेकिन मेरे बच्चों को तुरंत ही इसे खाना था, बहुत देर से वेट कर रहे थे, तो मैंने तुरंत ही इसे कट कर दिया था। और जब मैं इसे काट रही हूँ तो आपको देख के ही लग रहा होगा ना कि कितना अच्छा सॉफ्ट चॉकलेटी मुंह में घुल जाने वाला ये cake बन के तैयार हुआ है। तो मार्केट से क्यों लाना है जब घर में आप बहुत ही टेस्टी हेल्दी केक बना के तैयार कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि रेसिपी पसंद आई हो। फ्रेंड्स फैमिली में शेयर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो वीडियोस को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।